Hello viewers, welcome to my YouTube channel Literature with Amina. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। सो आज के वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एक African female writer Nadine Gordimer की बहुत ही famous short story the Ultimate Safari. ये शॉर्ट स्टोरी फर्स्ट टाइम 1989 में ग्रांटा में पब्लिश हुई और फिर 1991 में गोर्डिमर की collection of short stories Jump and Other Stories में पब्लिश हुई। The ultimate safari एक फिक्शनल स्टोरी है और इसकी सेटिंग रखी गई मोज़म्बिक और साउथ अफ्रीका में। बेसिकली ये स्टोरी Segregation, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन और apartheid जैसे इश्यूज़ के साथ डील करती है, जो साउथ अफ्रीका में 1948 से 1992 तक रहा। ये गवर्नमेंट की तरफ से कायम करदा कवानीन का एक निज़ाम था, जिसे नॉन वाइट पीपल जो कि मेजॉरिटी थी, उनकी नकलो हरकत को कंट्रोल करने के लिए डिज़ाइन किया गया कि वो कहाँ रह सकते हैं, क्या काम कर सकते हैं। दूसरी तरफ वाइट पीपल जो कि माइनॉरिटी थी और 20 फ़ीसद से भी कम आबादी पर मुश्तमिल थी, उनको सियासी कंट्रोल दिया गया और आहिस्ता आहिस्ता पूरे बर-आज़म में लिबरेशन मूवमेंट्स फैल गईं। साउथ अफ्रीका ने मोज़म्बिक और ज़िम्बाब्वे के सरहदी इलाकों में बागी ग्रुप्स की हिमायत की। 1970s और 1980s के दौरान इन ममालिक को गुरीला वार के असरात का सामना करना पड़ा। तमाम विलेजेस उखड़ गए और जंग से फ़रार होने वाले शहरियों के रेफ्यूजीज़ कैंप साउथ अफ्रीका की सरहदों के साथ कायम कर दिए गए। Nadine Gordimer की the ultimate safari Mozambique की रहने वाली एक फैमिली के बारे में एक मुख्तसर कहानी है, जो अपने होम कंट्री यानी अपने आबाई मुल्क में जंग के जुल्म सितम से बचने के लिए रेफ्यूजीज़ के तौर पर एक साथ सफ़र करते हैं। कहानी first person point of view में लिखी गई है, जिसे एक अननेम्ड लिटिल गर्ल बयान करती है कि किस तरह उन्होंने अपना घर बार सब कुछ छोड़कर साउथ अफ्रीका की तरफ सफ़र किया और रास्ते में उन्हें बहुत सी तकलीफ़ और मुश्किलात बर्दाश्त करना पड़ी। Nadine Gordimer ने the ultimate safari के पब्लिश होने के बाद 1989 में ग्रांटा में यानी साउथ अफ्रीका की एक यूनिवर्सिटी में गुफ्तगू करते हुए इस बात को जाहिर किया कि ये शॉर्ट स्टोरी उसके अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस पर बेस्ड है, यानी गोर्डिमर ने खुद मोज़म्बिकियन रेफ्यूजीज़ के कैंप का दौरा किया। नरेटर आठ नौ साल की एक बच्ची है जो अपनी माँ की गुमशुदगी के बारे में कहानी शुरू करती है कि एक बार उसकी माँ कैंप के चूल्हे के लिए तेल लेने निकली थी, लेकिन उसके बाद कभी वापस नहीं आई और उसका फादर वॉर में मर गया, जो बैंडिट्स यानी डाकुओं लुटेरों से लड़ने के लिए बहुत पहले निकला था और कत्ल कर दिया गया। नरेटर बताती है कि ये बैंडिट्स का ग्रुप एक रिबेलियस यानी बागी ग्रुप रिनेमो को रेफर करता है, जो मोज़म्बिक की मार्क्सिस्ट गवर्नमेंट का तख्ता उलटने की कोशिश कर रहे थे। नरेटर के मुताबिक ऐसा भी हो सकता है कि उसकी माँ को इन बैंडिट्स ने ही कत्ल कर दिया हो, जिन्होंने इस गांव में बहुत सारे लोगों को कत्ल किया, घरों को तबाह किया, सामान चोरी किया और उनकी ज़िंदगी को खौफनाक बना दिया। नरेटर मज़ीद बताती है कि अपने माँ बाप जैसी किस्मत से बचने के लिए उसने अपने छोटे भाई जो कि स्टोरी की शुरू होते हुए एक साल का है और जब स्टोरी एंड होती है तो वो तीन साल का होता है। ये छोटा बच्चा मल न्यूट्रिशन यानी खुराक की किल्लत की वजह से बहुत सफरिंग फेस करता है और मुश्किल से ही कुछ बोलता है। नरेटर बताती है कि इसका छोटा भाई, इसकी ग्रैंड मदर और ग्रैंडफादर ने इस मुल्क को छोड़ देने का फैसला किया और एक साथ सफ़र को निकल पड़े। उन्हें लगा कि बेहतरीन रास्ता क्रूगर पार्क से गुजरना होगा। क्रूगर पार्क एक जंगली हयात की पनाहगाह है जो मोज़म्बीक और साउथ अफ्रीका के बॉर्डर के दरमियान में है, जहां सफ़ेद फॉर्म सयाह यानी वाइट टूरिस्ट और सफारी मुख्तलिफ दरिंदों, शेरों, हाथियों और दीगर जानवरों को देखने के लिए आते। सफ़र करने के दौरान रेफ्यूजीज़ को पार्क में कुछ भी खाने को नहीं मिलता, वो भूख से मरते रहते हैं और दुख भरे स्टेजेस से गुजरते हैं। व्यूअर्स, याद रहे कि इस स्टोरी में किसी भी करेक्टर को नाम नहीं दिया गया और फादर और मदर की डेथ स्टोरी की टोन को जाहिर करती है। अब ग्रैंडफादर जो कि डिमेंशिया जैसी बीमारी में मुब्तला था, ये मेंटल डिसऑर्डरनेस या साइकोलॉजिकल डिजीज़ है जिसमें मरीज़ का माइंड सही से काम नहीं करता। इस बीमारी में मुब्तला तकलीफ़ और उलझन में हाई ग्रासेस में भटकते हुए कहीं खो जाता है, यानी डिसअपियर हो जाता है। उसका पता लगाने के लिए रुकने से कासिर ग्रैंड मदर अपने शोहर को पीछे छोड़ने और सफ़र जारी रखने का फ़ैसला करती है ताकि वो अपने पोती पोते को खाने और आराम करने की जगह मुहैया कर सके। फाइनली ग्रैंड मदर बच्चों को साउथ अफ्रीका के किनारे पर रेफ्यूजीज़ के एक कैंप में ले जाती है। उन्हें खेमे में एक कोना रहने के लिए दिया जाता है जहां और भी बहुत सारी फैमिलीज़ रह रही थी। कैंप में मौजूद दूसरे रेफ्यूजीज़ भी इन्हीं हालात ज़िंदगी से गुजर रहे थे। रेफ्यूजीज़ के पास इस कैंप यानी इस खेमे के अलावा घर या पनाहगाह ख़रीदने और रोज़ी रोटी कमाने का कोई मौका न था। आखिरकार गुस्से और मायूसी के साथ खेमे में काफ़ी देर बैठे रहने के बाद ग्रैंड मदर ने ईंटों को लाने और ले जाने का काम शुरू कर दिया। ये काम बहुत मेहनत तलब था, लेकिन रेफ्यूजी कैंप छोड़ने के लिए पैसे जमा करने और बच्चों को खाना खिलाने का कोई दूसरा रास्ता नहीं था। अब वाइट पीपल का एक ग्रुप रेफ्यूजीज़ के इस कैंप के दौरे पर आता है और साथ में वीडियो कैमरास भी लाते हैं ताकि रेफ्यूजीज़ के एक्सपीरियंसेस को रिकॉर्ड करके एक कैटलॉग तैयार कर सकें। नरेटर देखती है कि एक गैर मुल्की रिपोर्टर ग्रैंड मदर का इंटरव्यू ले रहा है। इसी इंटरव्यू के ज़रिए रीडर को पता चलता है कि नरेटर की फैमिली को तीन साल से ज़्यादा अरसा हो चुका है घर बार छोड़कर मुसलसल सफ़र करते हुए। फ्यूचर के लिए बहुत छोटी सी उम्मीद के साथ कि शायद उनका मुस्तकबिल तब्दील और बेहतर हो और वो अपने घर वापस लौट सकें। व्यूअर्स, इसी के साथ ये वीडियो एंड होती है। उम्मीद करती हूँ आपको समझ में आई होगी। Thank you so much for watching.